कि नौसकार इंदे लुक्ते स्पोर्ट्स पेज़ पे अपका स्वालत है मैं हूँ राजी मिश्रा और आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा शो रन्यूद रन्यूद में आज बात करेंगे भारत और बांगलरेश के बीच खेले जा रहे हैं पहले टेस्ट मैच के पहले दिन के खेल के बारे में और दूसरी दिन क्या कुछ ड़नीती होनी चाहिए बात करेंगे भारत के च्छे विकेट गुर चुके 286 रन भारती टीम ने बनाए है और इस रन तक पहुंचने के लिए भारती टीम को खासी मश्रक्कत करनी पड़ी क्योंकि मांगलादेश के स्पिन गेदबाजों ने सही लाइन और लेंट में गेदबाजी की और यह यूँ ही कह सकते हैं कि भारत ने थोड़ी दबकर वने बाजी की जब तक रिशप पंत क्रीस पे थे तो बड़ी मेडियोकर सी स्पिन गेदबाजी लग रहे थी लेकिन उसके बाद ताइजून हो चायब मेंदी हो सबने बहुत अच्छी और कसी गेदबाजी की जिसका नतीजा यह था कि 90 और जहन में रखना पड़ेगा अगर आप दोनों टीम का मैच अप करने की बात करेंगे तो पहरे दिन के खेल में क्या कुछ अच्छा रहा और क्या कुछ खराब के अब आटीपी में इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ सबा करीम है पूर क्रिकेटर सेलेक्टर और साथ ह अभी कॉमेंटेटर सभावाइद कितना सैटिस्फाइड है नब्योवर का खेल शेयर विकेट डाउन और 286 रन इसकोर बोड़ पे अजिक्स कर ले राचमा सार अन्म्यूट करें जरा मैं कहरा हूं कि जिस तरह हमारी जल्दी विक्टे गिर गई और चितेश्वर पुजारा हम सभी जानते हैं कि वो थोड़ा सा कि चालिस रन और बनने चाहिए थे लेकिन विकेट से बॉल बिल्कुल नहीं आ रहा था अगर आप देखें श्रोक प्लेइंग बॉस नॉट वेरी इजी कि क्योंकि वहां पर शुरुआज जब हुई तो बहुत लो बाउंस था बॉल दो टपे में कीपर के पास पहुंच र कि आप उनको लिफ्ट करें स्टेपोट करके उस तरह की बलेबाजी हुई नहीं हमारत से तो मैं कौंगा कि मैं सबसे एक नमबर जाधा भारत को देना चाहूंगा मुझे लगता है कि दसमें साथ अंग डिजर्व करता है भारत चले हम जब तो उमीद करें थी कि दसमें दस पुजारा भी अलगी रहे हैं लभी रहन पर आउट हो गया है और यह आउट होना तब जाला खलता है कि जब आप शतक के बाद शायद अपने स्ट्राइग को थोड़ा सुदार सकते हैं अब उसी टाइम आउट जाते हैं उसका प्रेशर कहीं लिखता है पहले शायद हम इत स्टार्ट मिलने के बाद उसको हम कनवर्ट नहीं कर पाए इसी वज़े से जो रन रेट है उसमें थोड़ी कमी आ गई है तकि पुजारा ने जो वही किया जिसके लिए वो मशूर है जिसके लिए वो इतने सालों से खेलते आ रहे हैं वो आपको स्टेबिलिटी प्रदान कर हैं हम पुजारा से यह नहीं उमीद कर सकते हैं कि वो सौ के स्ट्राइक रेट से रन बनाएंगा उनका काम है विकेट पर डट कर खड़े रहना कटिन परस्थिती में टीम को निकालना जो कि आज भी उनने किया पर एक अच्छी बात पुजारा के बलेबाजी हमेशा रहती ह है कि एक बार वो पंदर बीस रन जो बना लेते हैं फिर आज भी आपने देखा होगा शांदा तरीके से स्टेप आउट करके वो स्पिनर्स को खेलते हैं वो कट खेलते हैं बैक फूट पकंच बहुत च्छी तरह से करते हैं उनको मालूम है को उनको रंस कहां से बनाना है त और वो अंतिम जो एक घंटा है फिर वहां से कुछ हथा बांग्लादेश ने वापसी कर ली पुजारा का विकेट लिया और वो अंतिम गेंद पर जो अक्सर पटेल आउट हुए नहीं तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हुथा कि 300 सवा 300 पर अगर तीन चार विकेट भारत का घि रहा है राच्वादर आपको क्या लग रहा है कौन सी टीम ज्यादा अरांग से सोही जीटो अचीब कर 286 बनाकर भारती टीम मेनजमेंट ज्यादा खुश होगी है बागलारेश की टीम जोनों ने 6 विकेट निकाल लिए और उनके पाल बहुत अच्छा चार्स है कि आप सव और अगर और बनाएं तो फिर हम ट्रेशर डाल सकते हैं बंगलादेश के उपर वहीं बंगलादेश भी खुश होगा कि पहले दिन टॉस हारने के बाद उन्होंने 6 विकेट आउट कर लिए भारत के और बहुत जादा रन भी एक्स्ट्रा लीक नहीं किये तो कहीना कि दोनो के लिए ही मुझे लगठा है कि बराबर सी इस्तिती है अभी ऐसा कुछ नहीं कि हम किसी को भी एडवांटेश दे सकते हैं बलकि मैं कहूंगा एडवांटेश खायद 55-45 भारत के पक्ष में है चारे अब थोड़ी बास साजेदारी की कर ले है श्रया सेयर अपना अच्छा कंटीनियू किया है बस अब भाई ओडियाए क्रिकेट में जिस सरह का फॉर्म था उसी को कर देना ज़रा है टेस्क्रिकेट में भी हाँ और ये अच्छी बात है जो अपका फॉर्म चल रहा है तो फिर उसी को आपको और भी आगे बढ़ाना हो गया हाला कि आज उनको तीन म मौके मिले राजीव ये तो आज कैशिंग मांगमेदेश को अतनी अच्छी नहीं हुई पर इसके बावजूद जिस तरह से उन्होंने स्पिनर्स को टैकल किया खुलकर बले बाजी की पेस्बोलर्स के विरुद भी थोड़ा जो कवर ड्राइज उन्होंने लगाए अपिश समय रिशप पंत आउट हुए थे जिन्होंने फिर से एक धमाकेदार पारी खेली तो उस मुमेंटम को आगे बढ़ाने के लिए आपको एक ऐसा बले बास चाहिए जो आके खुलकर बले बाजी करें तो श्रय सहीया ने वही किया शांदार साजदारी रही धीरे धीरे कोई बढ़ाने का और इस तरह की साजदारी में उनके ऊपर कोई दबाव था नहीं कि दूसरी छोड़ से रंज आ रहे हैं या फिर उसके पहले रिशप पंत के बले से आए राचमादर जो भी विकेट गिरे आज उसमें अगर एक अच्छी गें जो विराट जिस पे आउट बाकी बैट्वर्ण आपको नहीं लग रहा है अपनी गल्तियों साउट वे बहुत एंबिशिस शॉट्स के लेगे वह शुबमन के लोग यह के राउल आप आप आउन्दर आइस केले की कोशिश की पिर रिश्प पंत जो विकेट करने चले गए पैसे आप देख रहे हैं य करना चाहरे है कि आपको अपना स्ट्राइंग कर रहे हैं कि जिस तरह से विकेट गी रहे हैं आपनी कुछी से जादा बल्ले बास आउट है पिल्कुल राजीव देखिये यहाँ पर मैं यह क्या होगा कि बहुत जादा हम वाइड बाल करिकट केल रहे हैं बहुत जादा वं छोड़ने का तो कि चांस ही नहीं है या रोकने का आप एवरी ताम यूर लुकिंग फॉर रंस तो टेस्ट मैच क्रिकेट थोड़ा डिफरेंट है यहाँ पर थोड़ी अटैकिंग फील भी होती है तीन स्लिप एक गली खड़ा होता है कैचिंग पोजिशन होती है तो वहाँ पर आपको थोड़ा से संबल कर खेलने की जरुरत होती है लेकिन क्यूंकि आप उस फ्रेम आफ माइंड में होते हो कि आपको सारी बॉले खेलनी है छोड़नी है नहीं डिफेंस नहीं करना है क्यूंकि आदत पड़ चुकी है बहुत जा आपको थोड़ा से संबल कर भी खेलना होता है कि अच्छी बॉलों को आपको रिस्पेंट देनी है क्योंकि वहाँ पर कैचिंग पोजिशन होती है वहाँ पर कैस लेने के लिए प्लेर्स कड़े होते हैं तो बड़े क्लासिक डिस्पेसल देखे एक विराट को जिस तरह उड़के उनने फिर पुझारा नवे रंपर जिस तरह बीट किया और उनको एक मात्रा से स्पिनल ते जिसको टर्न मिल रहा था पिंगर इस्पिनल को पहले दिन अगर तर्न मिला तो कुछ ना कुछ खासे अदम के अंदर और सेकेंड ही विकेटिकर है इस वांगलेदेश की लाइनप के जो खेलने टेस्पार बहुत बड़ा अंतर होता है कि अटैकिंग माइंसेट के साथ गेंद्वाजी करना और गेंसेट के साथ गेंद्व यह मानना था कि इनका बड़ा एक क्लीन एक्शन है उसके साथ साथ अच्छा मिश्रन है गती में परिवतन वो करते हैं जिसके वज़े से कई बार उनको उच्छाल मिलती है या कई बार उनको घुमाओं मिलता है ऑफ दे विके जिसको हम लोग टर्न कहते हैं वो आज देखन का विकेट था जहां पर आपको गती मिल नहीं रही आफ दे सर्फिस वहां पर इस तरह के मिश्रन के साथ आपको गेंद बाजी करनी होगी तो तैजी लिस्लाम एक मात रहसे बोलर रहे है स्पिनर्स में जिन्हों ने परिशान किया भार किये गेंद बाजन को दूसरी चोड से मुझे रगता है कि जो सपोर्ट मिलना चाही तो इतना वो मिल नहीं पाया और एक और बात है राजी कि बहुत दिनों के बाद जो आप टेस मैक्स खेलें जो बंगलदेश के साथ हो रहा है तो लंबा स्पेल डालना भी एक प्रकार की कला है और आजकल के जमाने में जो व कोल्डर में ताकत होने चाहिए ताकि आप सही लेंग पर करें तो उस हिसाब से गर हम देखेंगे तो तैजर इसलाम ने बहुत आदा प्रयास किया शांदान के गिनबाजी रही और बहुती महत्वून विकेट उनने लिए एक कैच उनके गिनबाजी उनके बॉल पर छूड गया कॉर्ट बिहाइंड चाहिए तो ओवरॉल देखेंगे तो बहुत आदा इंप्रेस किया तैजर इसलाम ने राच्वाँ सर जब दिन का खेल ख़ता हुआ और एक सो उन्चास रहनों की साजेदारी पे हम नजर डाल रहे हैं यानि कि जो पुझारा और श्रिया सेयर के ब जो लगता है और ये विकेट स्लो हो जाएगा और कहीं न कहीं स्पिनर्स को मदद देगा इसलिए दोनों टीम उने आप देखें तीन-तीन फ्रेंट लाइन स्पिनर्स किलाएं और यहाँ पर आगे आने वाले टाइम में स्ट्रोक मेकिंग और जाधा डिफिकल होती जाएग जाधा प्रेशर हो जाएगा बंगलदेश की पाइटिंग पर क्योंकि भारत के बास एक अच्छा बोलिंग लाइन अप है तीन हम प्रॉपर पार्ट बोलर्स के साथ खेल रहे हैं राचमादर विराट जिससरा आउट हुए उसको आप कैसे अनलेसे करते हैं क्योंकि सब कॉ सब्सक्राइब और निए तो इसके पहले करना चारों फिर सब्सक्राइब के पास जाओंगा यह बैक पूट पर पकले जारहे हैं क्या रीजन आप देखते हैं पहला बॉल जब ऑस्टम की लाइन पर बहुत अच्छा लोट डिफेंस के अजैसीव लेक्स्टम की लाइन पे आपके आई-लाइंग पहाँ बहुत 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 थोड़ा सा सिंगल के लिए इस तरह तो थोड़ा सा जीब लगा कि मदब जैसे होता है डबल माइंडेट से हो गए वो कि आगे पार टार उसी बीच में वह सकाट अब ऑब बॉल भी थोड़ा सा ड्रिफ किया उसके बाद अच्छा स्पिन भी हो गया तेज तर्न किया तो उसमें क्रेट बोलर को भी देना पुड़े गगा सब्सक्राइब आप कैसे देख रहे हैं आपने कई डिस्विसल अब देख लिए हैं विराट के जादा दर सब कॉंडिनेंट में बैक फूट पर खेलने की कोशिश रहती उनकी क्या रीजन आप देखें और फिर आउट होने का सिंसला एक जैसे ही पैटर नजर आने लगता है हाँ राजीव पर आज अगर अब देखेंगे तो विराट कोली तीसरी गेन पर आउट हुए तैजर इसलाम से उसके पहले दो गेन जुनों ने खेली वो फॉरवर्ड डिफेंस किया बहुती लंबे स्ट्राइट के साथ और हम लों बैट का तारीफ कर रहे थे ये देखी कि इसनों ने लेंद को पिक किया है और उसके बाद बॉल के लाइन में बैट लेकर आए है अब चुकि एक पैटर्न सा नजर आ रहा है इसलिए मैं बात कर रहा हूँ विराट कोली के के तक्निक के बारे में क्या बात की जा सकती है अपर राजकुमार ने भी चुकि वह भी बह भी बताते होंगे कि जब हम फ्रंट फुट पर खेल रहे होते हैं माद यह पर बीड़ आना चाहिए पर चुकि इस गेन में गती थी, ज्यादा गती थी, तो मुझे लगा नहीं कि विराट कोली एक्सपेक्ट कर रहे होंगे, कि इस बॉल पे भी घुमाओ मिलेगा, इसी वज़े से उन्हें गलत लाइन चूस की खेलने के लिए, इसके वज़े से वो LBW हो गये, पर ऐसे कोई ब कि वाइड बॉल क्रिकेट में रिशापंत बिल्कुल खेल ली पाते हैं और रेड बॉल क्रिकेट में वाइड बॉल जैसी बैटिंग करने लगते हैं, और एसे लेक्सपों से बड़ा प्लेरी में कोई, यह है क्या माजरा समझाएं जरह हम मुझे भी और जो हमारे अभी उनको उमरी क्या हुई है, बीस, एकीस, बाइस साल के हैं, थोड़ा समय लगता है, यह तो खुद भी बता चुके है, इंट्रिविव में, हरशाप अबले को समझाएं, उन्होंने बहुत अच्छा दे तो यह मानता हूँ, तो यह मानता हूँ, थोड़ा वो समय देना और नीचे एक-दो, एक-दो करके खेलते रहते हैं, जहां भी लूजबॉल मिलती है, उस पर फिर से वो बरस पड़ते हैं, तो यह सब होता है जब आपके दिमाग में क्लारिटी है कि मुझे टेस्ट मैच में बल्लेबाजी किस तरह से करनी है, मेरा पैटन यहीं है, जैसे क चितेशोर पुजारा का पैटन ऊंटेशोर पुजारा का पैटन है कि मैं टेस्ट मैच में मैं ऐसे ही बैटिंग करूँगा, कम वाट में जो भी हो जाए, तो यही उनको वाइड बॉल क्रिकेट में भी लानी होगी अपने बल्लेबाजी में, अभी भी वो क्लारिटी वाइ तो बहुत ज्यादा बेतर तरीके से रिशापन्त की बैटिंग को समझते हैं आप क्या रिजन बेख रहे हैं सब रिजन बता है कि क्लाइटी हो जाएगी उनको जब वाइड बॉल क्रिकेट में तो खेलेंगे वैसे ही लेकिन हम सब बड़े आश्यर में रहते हैं कि जब रेड यह जब उनको छक्का मारा दो तो तो वह उनको क्लास यह है आप तो अगर आप डिली राजी ट्रोफी के घंडे उनकी कुछ हैं कि उन्होंने एक एक मैच में दसदस चक्के मारे हैं और वो सारे फिल्डर मांडरी लाइं पे लगा गाएँ ते रखे हुए तो चस्क्का मार Unfortunately, मुझे भी लगता है कि वो बहुत successful होने चाहिए थे white ball से. बज़ता जो expectation थी उनसे मुझे कि वो white ball में एक champion player होगा. One day में भी और T20 में तो होगे ही. लेकिन ऐसा हुआ नहीं है. और ये मुझे लगता है कि इस sort of a by chance ऐसा हुआ है. कि वो जब भी बड़ा shot खेलेंगे हैं, वहाँ out हो गए हैं. एक बार वो clear हो जाएगा उनको बड़े score मिलने लगेंगे. तो वो वहाँ पर भी match winner वाली inning खेलेंगे. और वो जब मैं बिलकुल सहमा तो कि clarity थोड़े सी हो जाएगी. या जब वो आप उन्हें कहेंगे कि अब आप established हैं इस one day team में या T20 team में. तो मुझे लगता है कि जब उनके बास जिसे कहता है ना permit होगा अपने strokes खेलने का. तो आप देखेगा कि वो बहुत बड़े player है. वो ऐसा impact वाला player है कि अपर वो कोई भी match जिता सकता है. और सामने कोई भी opposition हो या कोई भी condition हो. आखरी दो स्वाल लेंगे सब्सक्राइब एक तो दूसरे दिन के खेल के वारे में थोड़ा चर्चा करने क्या कुछ आप रहे हैं और क्यूंकि पिछ बहुत slow and low है. कुछ बहुत है कि आखरी का मैं आदा कंटा देख रहा था श्रेयर साहिर दो बार तो बचे के बैट गयते हैं वो ऐसे लगा कुटने पर बैट के बैटिंग करनी पड़ेगी. अब क्या कुछ रणी कि आप देख रहे हैं जहाँ पर बांगलादेश को आप एडलिस follow on कराने किस तो हो सकता है? देखिए पहले सफ़े पहली बात विकेट की अगर हम करें तो ये कुकबुरा red ball इस्तमान हो रहा है. कुकबुरा red ball जो है उसकी जिस तरह से कुकबुरा का white ball एक बार shine निकल जाती है तो उस gain में कुछ नहीं होता है. scene जो है वो भी दबसी जाती है, बोलों उसको मदद मिलती नहीं है, आज हम लों नहीं यहीं देखा. जैसे जैसे ball थोड़ी बुद पुरानी हो गई, बल्ले बाजी और दादा आसान हो गई, और उसके उपर से wicket बहुत दादा धीमा खेल रहा है, तो परशानी होती है गिन बाजों को, वो गती लाने में या फिर एक wicket टेकिन डिलिवरी डालने में. और कल भी मैं यहीं उमीद कर रहा हूँ, अभी तक दो बॉल नहीं है, सेकेंड न्यू बॉल इस्तमाल हो रही है, सिर्फ दसी ओवर हुए है, तो वो पहला सेशन बड़ा इंपॉर्टन रहेगा, जब तक बॉल सक्त रहेगी, थोड़ी बहुत शाइन रहेगी. पर इस तमे से अगर हम देखें, तो यहां से अगर सौरन, सवा सौरन भारत जोड़ लेता है, तब एक बहुत ही स्ट्रॉंग पोजिशन में आ जाएगा, भारत के पास पांच बॉलर्स है, और यह लगजरी बंगलिदेश के पास नहीं है, इसका मतलब है कि हमारी जो गिनबाजी है, ज के पास, अगर हम लोग कल एक कुछ इस पकार के रंज जोड लेते हैं, तो, राचमाजर आप के रंडीती देख रहे हैं, श्रेय सेहर बैसी पे खेल रहे हैं, और इनके साथ आश्मीन आएंगे, और इसके बास विर आपके टेलेंट है, एक तो श्रेय सेहर की पारी का आगे कितना जाना बड़ा इंपॉर्टिट है और दूसरा, अश्मीन कुल्दीब और अच्छे मैसे सबसे डेंजरस गेनबास के तौर पे किसको देख रहे हैं, जो इस विकेट का फाइदा उठा सकता है, लेकि राजी पहले बलेबाजी की बात करते हैं, तो, श्रेय सेहर लंबा खेलते हैं, और अगर साथ में कॉंट्रिबूट करते हैं, हमारे टेलेंडर, और भारत कहीं सबसे रन और बना लेता है, से अराउंड 400, तो वो एक बहुत बड़ा प्रेशर होगा, और जहां तक बात है भारती स्पेनर्स की, तो मुझे लगता है कि अक्षर भी काफ यहां पर डेंजरस हो सकते हैं, क्योंकि जिस स्पीड से वो गेंदबाजी करते हैं, और गेंद अगर नीचे रहता है, तो बहुत डेंजरस एक रोल प्ले कर सकते हैं, अगर उनको बंगलादेश के बैट्समन पीछे गए, तो फिर उनके लिए काफी मुश्किले हैं, और ब मिला के कुल्दी प्यादा भी एक मिस्ट्री बोलर है, तो मुझे लगता है कि तीनों ही स्पिनर्स हमारे बहुत क्लासिकल स्पिनर्स हैं, और बहुत मुश्किल होगा अब अंगलादेश के बलेबाजों को उनको टैकल करना, इस पर्टिकुलर विकेट पर जहां पर की बहुत बहुत शुक्रिया, राचमा सार आपका, सवा भाई आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमारे जो तमाम दिर्शक हैं, जो विवास से बहुत लखी हैं, कि राचमा सार के एक्सपर्स कमेंट सुन रहे हैं, और सवा भाई जो पूरे दिन महाज देखते हैं, कि बाल पर नजर रखते हैं, आप उनके विश्वर्जर्स उनते हैं, क्योंकि किसी और प्लैट्फॉम पर आप इस तरह का अनलेसिस नहीं सुन सकते हैं, जहापर हर बाल पर चर्चा हो रही हो, हर कमी पर चर्चा हो रही हो, और हर जो अच्छी चीज़ की गई है, उसको हम सकते हैं कि उससे ठीक पहले वारत कम से कम साड़े तीम सो रन बनाना चाहेगा ताकि बंगलादेश पर वो एक अच्छा खासा दबाव डाल सके, तो आज के हमारी इस खास शर्चा में फिलाल पनाएंगे